Hello learner, so this is Ashish Kumar and I hope you all are doing good. Students, अब हम देखने वाले हैं introduction to Android app hacking. असल में एक एंड्रॉयड ऐप क्या है और वहां पे किस तरीके से जो Penetration Testing का प्रोसेस है, ऐप में कमियां ढूंढने का प्रोसेस है, वो फॉलो करा जाता है, वो अब हम देखने वाले हैं। तो बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं।
इसके अलावा अगर आप में से कोई भी Ethical Hacking, Penetration Testing या बग बाउंटी हंटिंग जैसा एडवांस कोर्सेज में enroll होना चाहता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको फॉर्म लिंक मिल जाएगा, जिसे आप फिल करके आज enroll कर सकते हैं अपने फेवरेट कोर्स में।
सबसे पहले बात करते हैं एक एंड्रॉयड ऐप के बारे में। एंड्रॉयड ऐप असल में क्या होता है, तो सर और कुछ नहीं, एंड्रॉयड ऐप एक सॉफ्टवेयर है, है ना, जो कि एंड्रॉयड डिवाइसेस के लिए बनाया गया है। जिस तरीके से हम अपने विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई भी सॉफ्टवेयर रन करने के लिए पहले डाउनलोड करते हैं, डॉट ई एक्स ई फाइल होती है, उसको क्लिक करते हैं, इंस्टॉल करते हैं और रन करते हैं, वैसे ही एंड्रॉयड में किसी सॉफ्टवेयर को यूज लेने के लिए उसका एपीके यानी एक एप्लीकेशन होना जरूरी है, जिसका एक्सटेंशन डॉट ए पी के होता है। हम उस फाइल को डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं और हमारे एंड्रॉयड में जो सॉफ्टवेयर हैं जैसे विंडोज में होते हैं वो इंस्टॉल हो जाते हैं। इन सॉफ्टवेयर को बस हम सॉफ्टवेयर ना कह के एपीके कहते हैं, एंड्रॉयड एप्लीकेशन कहते हैं। अब सर यहाँ पे ये जो एप्लीकेशंस है ये बनाई जाती है एंड्रॉयड एसडीके के जरिए, यानी एंड्रॉयड सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट के जरिए इन एप्लीकेशंस को क्रिएट करा जाता है। ये हमें प्रोवाइड करती है खूब सारी अलग-अलग तरीके की फंक्शनैलिटीज। एक ऐप के अंदर हम कई सारी चीजें कर सकते हैं, चाहे अब आप अपने फेस रिकॉग्निशन यानी जो बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन प्रोसेस है उसको देख लीजिए, या फिर आज के टाइम पे आपका एक ऐप व्हाट्सएप जैसा ऐप जो आपकी फाइल्स, ऑडियोज, वीडियोज, आपके मैसेजेस सब कुछ शेयर करने का, सारे ट्रांजेक्शन्स परफॉर्म करने के आपको ऑप्शंस प्रोवाइड करता है। इनफैक्ट इतना नहीं, फिलहाल ये आपको मनी ट्रांजेक्शन्स भी करने के ऑप्शंस प्रोवाइड करता है। तो ऐसे ही ये क्या कर रहे हैं सर, हमें डाइवर्सिफाई फॉर्म में कई सारे फंक्शनैलिटीज जो है, फंक्शंस जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो हमारे पास आता है वो है distributed via app market places, यानी सर हमारे जो एंड्रॉइड एप्लीकेशंस हैं ये हम तक कैसे पहुंचते हैं। जो ऐप मार्केट प्लेसेस है जिनको हम प्ले स्टोर, ऐप स्टोर अलग अलग नाम से जानते हैं, इनके जरिए हमारे पास ये सारे सॉफ्टवेयर अवेल कराए जाते हैं, इनके जरिए हमें सारे सॉफ्टवेयर मिलते हैं जिनको हम एप्लीकेशंस कहते हैं। Android features and capabilities, sir आपके इस एंड्रॉइड डिवाइस में जितने भी फीचर्स थे और जो उसकी कैपेबिलिटीज थी, जो हार्डवेयर डिवाइसेस की कैपेबिलिटीज होती है, ये एप्लीकेशन उनको यूज लेने में मदद करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप कोई भी ट्रेडिंग ऐप ओपन करते हैं तो स्टार्टिंग में वो आपसे बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन मांगता है, जिसके लिए हार्डवेयर यूज हो रहा है। तो ये एप्लीकेशंस क्या कर रहे हैं, एक डिवाइस में जो जो फंक्शंस हैं, फीचर्स हैं, उन्हें हैंड्स ऑन करने में यानी यूज लेने में हमारी मदद कर रहे हैं। एंड फाइनली हमारे पास आता है offer a range of user experience and services, यानी सर इस एप्लीकेशंस की मदद से मेरे पास एक बहुत बड़ी रेंज आ जाती है यूजर की सर्विसेज। देन इसके बाद हमारे पास स्टूडेंट्स पॉइंट आता है offer a range of user experiences and services, यानी सर इसकी मदद से यूजर के एक्सपीरियंस को हम दिन ब दिन बहुत अच्छा कर पाते हैं और उनको अलग-अलग तरीके की सर्विसेज प्रोवाइड कर पाते हैं।
बिकॉज एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन एक बहुत ही ईजी फॉर्म में बनाया हुआ एक सॉफ्टवेयर है, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो हार्डवेयर और मल्टीपल फंक्शनैलिटीज की मदद से और एक ईजी यूआई यूजर इंटरफेस की मदद से बहुत आसान हो जाता है यूजर के लिए उसको यूज लेना, एक अच्छा एक्सपीरियंस लेना, और इनकी मदद से हमारे काफी काम बहुत ईजी हो जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप जोमेटो या फिर अपने अमेज़न जैसे टूल्स को देखें जो आपके टास्क को आसान कर रहा है, आपको अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड करके। तो ये हमारे ऐप की एक खासियत है। ऐप की वजह से आज के टाइम पे हम बहुत सारी चीजें आसान हो जाती है। लेकिन अब इसी ऐप में जो है हैकिंग या Penetration Testing किस तरीके से परफॉर्म कराई जाती है या फिर वहां पे क्या-क्या ध्यान रखा जाता है, तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए understanding the need of app hacking, कि हमारे एप्लीकेशन को हैक करने की जरूरत क्या है। सर जरूरत यह है कि आज के टाइम पे एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है, उसके यूजर्स काफ़ी सारे हैं, और अगर उसमें कोई लूप होल है और ये हैकिंग कोई ब्लैक हैट हैकर करता है, कोई बुरा हैकर करता है, वो मेरे पूरे सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज कर सकता है, खराब कर सकता है, जिससे जितने भी यूजर्स हैं जो उस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर को यूज ले लेते हैं, उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन को यूज ले लेते हैं, उन सब पे ये इंपैक्ट पड़ेगा, उन सबके सिस्टम कॉम्प्रोमाइज हो सकते हैं। तो क्यों ना हम पहले ही इन्हें हैक करके इन्हें सिक्योर कर सके, यानी हमें इन ऐप्स को हैक इस वजह से करना है, इन ऐप्स में कमियां इस वजह से ढूंढनी है, Penetration Testing या वल्नरेबिलिटी असेसमेंट इस वजह से करना है ताकि हम इन्हें और भी ज्यादा सिक्योर बना सके, ताकि हमारे यूजर ट्रस्ट कर सके हर एक सॉफ्टवेयर को अपने सिस्टम में यूज लेने के लिए कि उनका कोई भी डेटा या उनकी कोई भी प्राइवेसी लॉस नहीं होगा। उसके आगे अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास आता है एक्सप्लोरिंग डिफरेंट अटैक सर्विसेज, जिसके अंदर हम क्या करते हैं, अलग-अलग तरीके के जो अटैक्स होते हैं वो परफॉर्म करके देखते हैं सिस्टम को सेफ रखने के लिए। लीगल कंसिडरेशन और रिस्पॉन्सिबिलिटीज का इसमें हम सबसे ज्यादा ध्यान रखते हैं, बिकॉज हमें पता है विदाउट रिटर्न परमिशन, और उस रिटर्न परमिशन में जो जो इन स्कोप आइटम्स हैं और जो जो रूल्स रेगुलेशंस हमारे लिए रखे गए हैं हम उनको फॉलो करते हुए अपनी सारी टेस्टिंग एक्टिविटीज को परफॉर्म करते हैं, ताकि किसी भी ऐप, सर्वर, सिस्टम या यूजर का या एडमिन का कोई भी डेटा लॉस ना हो। केवल सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से हम वो टेस्टिंग करते हैं, कोई लॉस नहीं कराना चाहते, ना ही होने देते हैं, हम सिस्टम को और सिक्योर और स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। देन हमारे पास आता है importance of ethical hacking practices. No doubt sir ये जरूरी है, एथिकल वर्ड ही हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि सर आप जो भी हैकिंग एक्टिविटीज कर रहे हैं वो लीगल तरीके से करें और उसकी प्रैक्टिस इतनी अच्छी रखें कि आपसे कोई भी ऐसा टास्क ना हो जाए, आपसे गलती से आपके क्लाइंट का जो एप्लीकेशन है उसमें कोई लॉस ना हो जाए, सर्वर पे इश्यू ना आ जाए या कोई चीज करप्ट ना हो जाए आपसे। और जब हमें ये सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं कि सर हमें इन सारी चीजों का ध्यान रखना है, इस तरीके से एक अप्रोच रखनी है, तो हम बात करते हैं मेथोडोलॉजी ऑफ एपीके हैकिंग या टेस्टिंग की, यानी क्या प्रोसेस है एक एप्लीकेशन में टेस्टिंग करने का, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या कहता है। तो इस मेथोडोलॉजी प्रोसेस में सबसे पहला पार्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है फुटप्रिंटिंग एंड रिकॉनेसेंस, यानी सर इंफॉर्मेशन गैदरिंग करना। आपकी जो एप्लीकेशन है उससे रिलेटेड, चाहे वो उसके डेवलपर्स, उसके एडमिन की डिटेल हो या फिर उस ऐप में यूज होने वाली टेक्नोलॉजीज, उनके सॉफ्टवेयर, उनके वर्जन्स की इंफॉर्मेशन हो, ये सारी इंफॉर्मेशन जब हम गैदर करते हैं तो हमारे लिए टास्क आसान हो जाता है कि हम समझ सके कि लूपहोल्स कहाँ कहाँ हो सकते हैं।
उसके बाद हम देखते हैं static and dynamic analysis techniques, यानी सर हम अपने ऐप को अलग अलग तरीके से एनालिसिस करते हैं, चाहे उसके लिए हमें उसे डिकम्पाइल करना पड़े, चाहे उसके जो हर एक एक्शन है, हर एक लॉग को हमें देखना पड़े। हम दोनों एक्टिविटीज परफॉर्म करके ऐप की वर्किंग को समझते हैं, उसको मॉनिटर करते हैं ताकि उसकी हर एक एक्शन को हम समझ सकें कि वो क्या क्या कर रहा है और किस तरीके से कर रहा है। देन हम देखते हैं exploitation and vulnerability assessment part, यानी सर जब आप ऐप की सारी वर्किंग देख रहे होते हैं तो आपको लूप होल्स दिख जाते हैं, आपको कमियां दिख जाती है। उन कमियों के जरिए उस ऐप में कितना नुकसान हो सकता था आप वो देखते हैं, उससे क्या इंपैक्ट पड़ता है वो देखते हैं, ताकि आपको पता पड़े कि इस ऐप की इस कमी को कितना जल्दी सिक्योर कर देना चाहिए, इसका रिस्क कितना ज्यादा है। उसके बाद हम देखते हैं रिपोर्टिंग एंड डॉक्यूमेंटेशन पार्ट, यानी सर जब हमारे पास प्रॉपर सेटअप हो चुका है, हमें पता है कि इस पर्टिकुलर जगह पे कोई कमी है जिससे इतना ज़्यादा नुकसान हो सकता है, तो इसका कंप्लीट रिपोर्ट बना के हम शेयर कर देते हैं उस डेवलपर को या उस एडमिन को या हमारे उस क्लाइंट को जिसने हमें प्रोजेक्ट दिया था, ताकि वो उस रिपोर्ट को पढ़ के अपनी इन सारी वल्नरेबिलिटीज को सेव कर सके। आई होप आप सभी को मेथोडोलॉजी ऑफ एपीके टेस्टिंग या Android application penetration testing clear हो गया होगा। सो अब इसी पार्ट को करने के लिए हमारे पास कुछ टूल्स की भी रिक्वायरमेंट होगी कि सर कोई ना कोई टूल तो यूज हो रहा होगा इस प्रोसेस में। तो जो बेसिक फोर टूल्स हैं यहाँ पे, सबसे पहला है एडीबी, एंड्रॉइड डिबगिंग ब्रिज, जिसकी मदद से हम अपने एंड्रॉइड डिवाइस में कमांड रन कर पाते हैं, उसे एक्सेस कर पाते हैं, उसे कमांड लाइन के जरिए मैनेज कर पाते हैं। देन हमारे पास आता है एपीके साइनर, जिसकी मदद से सर हम अपने एप्लीकेशन को रिकम्पाइल जैसी चीजें कर सकते हैं, उसमें जो सिग्नेचर सर्टिफिकेट होता है वो ऐड कर पाते हैं। एपीके टूल बेसिकली हमारा डिकम्पाइलिंग और रिकम्पाइलिंग में हमारे काम आता है, यानी बिल्ड करने में आपको काम आता है। और एक आता है मॉब एसएफ नाम का automation penetration testing tool. Mob SF एक ऐसा टूल है जिसका फुल फॉर्म है मोबाइल सिक्योरिटी फ्रेमवर्क। ये टूल हमारे एंड्रॉइड डिवाइस में जो भी ऐप्स हम यूज ले रहे हैं उन ऐप्स को कंप्लीट स्कैन करता है, और केवल एंड्रॉइड के ही नहीं, माइक्रोसॉफ्ट मोबाइल के जो सॉफ्टवेयर होते हैं उनको भी, और हमारे एप्पल डिवाइसेस यानी आईओएस डिवाइसेस के जो ऐप्स हैं, सॉफ्टवेयर हैं, उनको भी ये स्कैन करता है और उनके अंदर ऑटोमेशन टेस्टिंग करके हमें बता देता है कि इस टूल के हिसाब से वो ऐप कितने सेफ है या वहां पे कहाँ और क्या-क्या कमियां हैं। तो ये है हमारे कुछ कॉमन टूल्स जो हमारे काफी काम आते हैं। आई होप आप सभी को ये पार्ट क्लियर हुआ होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.